एक छोटे से गाँव में मोटू नाम का एक लड़का रहा करता था। मोटू बेरोजगार था, उसके पास कोई भी काम नहीं था, इसलिए मोटू एक आदमी के पास जाता है और वो उससे कहता है, सुनिए, क्या आप मुझे अपने पास कोई काम देंगे? मैं बेरोजगार हूँ और मुझे कोई ना कोई काम करना है। इतना कहता है। ये बात सुनकर वो आदमी कहता है, ठीक है ठीक है, तुम मेरे पास काम कर सकते हो। इसके बाद मोटू वहाँ पे काम करना शुरू कर देता है। तभी मोटू देखता है कि वो आदमी अकेला है और उसके पास बहुत सारे पैसे हैं। तभी मोटू सोचता है, अगर मैं इसे मार दूँ तो इसके पास जितने पैसे हैं वो सारे पैसे मेरे हो जाएँगे और वैसे भी ये तो सब्जियाँ बेच बेच कर बहुत सारे पैसे कमा चुका है। इतना सोचकर वो उस आदमी के पास जाता है और कहता है, अरे वाह, तुम्हारे पास तो बहुत सारे पैसे हैं, अब ये सारे पैसे मेरे होंगे। इतना कहकर वो उस आदमी को मार देता है और उसके पास से सारे पैसे छीनकर भाग जाता है और शहर में काफ़ी ऐश भरी ज़िंदगी जी रहा होता है। तभी ये आदमी एक भूत बन जाता है और सोचता है, मैंने उसे बेचारा समझ के उसे नौकरी दी और अपने पास काम पे रखा, लेकिन उसने तो मुझे मार दिया, मैं उसे छोड़ूँगा नहीं, मैं उससे बदला लूँगा। इतना सोचकर ये भूत शहर पहुँच जाता है। शहर पहुँचने के बाद मोटू को ढूंढ लेता है और मोटू के सामने आ जाता है और कहता है, अरे वाह वाह, तुम तो मेरे पैसे छीन कर यहाँ पे ऐश भरी ज़िंदगी जी रहे हो, मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं। इतना कहकर वो भूत मोटू को जान से मार देता है और अपना बदला ले लेता है।